Welcome to our channel shine world with RG. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्व का जो आपका नागरिक शास्त्र का चैप्टर वन है, शीत युद्ध का दौर, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तर प्रश्नोत्तर। इससे पहले के वीडियो में हम लोग इसके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन और वेरी शॉर्ट टाइप देख चुके हैं, वो वीडियो देख लीजिएगा, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोग ने देखे हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। और इस वीडियो में भी हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ से लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो उनका फर्स्ट क्वेश्चन है वो है क्यूबा मिसाइल संकट पर विस्तार से लेख लिखिए। मतलब कि जो क्यूबा मिसाइल संकट था वो क्या था वो हमें बताना है। तो क्यूबा का मिसाइल संकट, तो जो क्यूबा है वो एक आंध्र महासागर में स्थित एक छोटा सा द्वीपीय देश है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका की तटीय सीमा के निकट है। क्यूबा के मिसाइल संकट को निम्नलिखित बिंदुओं से स्पष्ट किया जा सकता है। तो जो क्यूबा है वो कहाँ स्थित है? वो जो है आंध्र महासागर में स्थित एक छोटा सा द्वीपीय देश है और इसकी जो सीमा है वो संयुक्त राज्य अमेरिका मतलब कि यूएसए के तटीय सीमा से लगती है। ठीक है, तो क्यूबा के मिसाइल संकट के निम्नलिखित बिंदु है, जैसे कि पहला जो है हम लोग का वो है क्यूबा का सोवियत संघ से लगाव। मतलब कि जो क्यूबा का सोवियत संघ से लगाव था वो एक क्यूबा मिसाइल संकट का जो था कारण था। क्यूबा का अपने समीपवर्ती देश संयुक्त राज्य अमेरिका की अपेक्षा सोवियत संघ से लगाव था, क्योंकि क्यूबा में साम्यवादियों का शासन था। सोवियत संघ उसे कूटनयिक एवं वित्तीय सहायता प्रदान करता था। तो क्यूबा के समीप कौन सा राज देश था? संयुक्त राज्य अमेरिका मतलब कि यूएसए, लेकिन उसका ज़्यादा लगाव किसके साथ था? सोवियत संघ था, यूएसएसआर के साथ। तो फिर क्या था, इसी वजह से जो क्यूबा का मिसाइल संकट हुआ था। उसके बाद सेकेंड पॉइंट है हमारा सोवियत संघ के नेताओं की चिंता। तो क्या था, अप्रैल 1961 में सोवियत संघ के नेताओं को यह चिंता सता रही थी कि संयुक्त राज्य अमेरिका एक पूंजीवादी देश है जो विश्व में साम्यवाद को पसंद नहीं करता, अतः वह साम्यवादियों द्वारा साबित शासित क्यूबा पर आक्रमण कर राष्ट्रपति फिदेल कास्ट्रो का तख्ता पलट कर सकता है। क्यूबा संयुक्त राज्य अमेरिका की शक्ति के आगे एक शक्तिहीन देश था। तो क्या था कि जो सोवियत संघ के नेता थे वो सोच रहे थे कि जो है जो अमेरिका है, यूएसए है, वो एक पूंजीवादी देश है, बहुत ही ज़्यादा विकसित देश है और वो साम्यवाद का जो है समर्थन नहीं करता है, इसीलिए जो वो क्यूबा पर आक्रमण करके आक्रमण कर सकता है और उसके जो राष्ट्रपति है फिदेल कास्त्रो उनको हटा सकता है। इसीलिए जो क्यूबा था वो संयुक्त राज्य अमेरिका की शक्ति के आगे बल्कि बिल्कुल ही शक्तिहीन था, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर था। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्यूबा में सोवियत संघ द्वारा परमाणु मिसाइलें तैनात करना। जो क्यूबा था उसने सोवियत संघ द्वारा जो है परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी थी। तो क्या था, सोवियत संघ के नेता निकिता क्रुश्चेव ने संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा क्यूबा पर आक्रमण की आशंका को दृष्टिगत रखते हुए क्यूबा को रूस के सैनिक अड्डे के रूप में बदलने का निर्णय लिया। सन उन्नीस सौ बासठ में क्रुश्चेव ने क्यूबा के परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका का नज़दीकी निशाने की सीमा में आना। जो संयुक्त राज्य अमेरिका था तो उसका नज़दीकी निशाने की सीमा में आना मतलब क्या है इसका? तो सोवियत संघ द्वारा क्यूबा में परमाणु मिसाइलें की तैनाती से पहली बार संयुक्त राज्य अमेरिका नज़दीकी निशाना की सीमा में आ गया था। बल्कि जब क्यूबा ने क्या किया था, वो जो है सोवियत संघ की सहायता से मिसाइलें तैनात कर दी थी। तो जो संयुक्त राज्य था वो पहली बार उसी मिसाइलों के नज़दीक आने लगा था। मिसाइलों की तैनाती के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका के विरुद्ध सोवियत संघ की शक्ति में वृद्धि हो गई थी। सोवियत संघ पहले की तुलना में अब संयुक्त राज्य अमेरिका के मुख्य भूभाग के लगभग दुगने ठिकानों तथा शहरों पर हमला कर सकता था। उसके बाद जो है वो है हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा सोवियत संघ को चेतावनी दिया जाना। तो क्या हुआ था, जब क्यूबा ने सोवियत संघ द्वारा परमाणु मिसाइलें तैनात की थी तो जो इसकी जानकारी थी वो संयुक्त राज्य अमेरिका को लगभग तीन सप्ताह के के बाद मिली थी। मतलब कि जिसे उसने करा उसके तीन सप्ताह, तीन वीक के बाद जो है उसको जानकारी मिली कि हाँ सोवियत संघ के द्वारा या क्यूबा के द्वारा सोवियत संघ की सहायता से जो है मिसाइलें तैनात की गई है। अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एन कनेडी, तो उस टाइम अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? जॉन एफ कनेडी थे, ठीक है। तो फिर उनके सलाहकार दोनों देशों के मध्य परमाणु युद्ध नहीं चाहते थे, फलस्वरूप उन्होंने संयम से काम लिया। अमेरिकी राष्ट्रपति कनेडी चाहते थे कि सुखे क्यूबा की में से परमाणु मिसाइलें व अन्य हथियारों को हटा ले। उन्होंने अपनी सेना को आदेश दिया कि वह क्यूबा की तरफ जाने वाले सोवियत संघ के जहाज़ों को रोके। इस तरह संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के को मामले के प्रति अपनी गंभीरता की चेतावनी देना चाहता था। इस तनावपूर्ण स्थिति में ऐसा लगने लगा था कि दोनों महाशक्तियों के मध्य भयानक युद्ध निश्चित रूप से होगा। संपूर्ण विश्व चिंतित हो गया था। इसे ही क्यूबा का मिसाइल संकट के नाम से जाना जाता है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्यूबा का मिसाइल संकट था क्या, कि सोवियत संघ की सहायता से क्यूबा ने मिसाइलें तैनात कर दी थी संयुक्त राज्य अमेरिका के खिलाफ में, तो ये सारा कुछ था। उसके बाद है हमारा दोनों महाशक्तियों द्वारा युद्ध को टालने का फैसला। तो फिर ना ही सोवियत संघ चाहता था युद्ध करना और ना ही जो है यूएसए चाहता था कि यहाँ पे परमाणु हमले हो, क्योंकि इससे बहुत ही ज़्यादा जनहानि होती, बहुत ही ज़्यादा धन का भी व्यय होता, अपव्यय होता। तो क्या था, संयुक्त राज्य अमेरिका एवं सोवियत संघ ने युद्ध की भयावहता को दृष्टिगत रखते हुए युद्ध को टालने का फैसला लिया। बल्कि वो दोनों ही जानते थे कि अगर जो हमारे बीच में युद्ध हुआ तो इससे बहुत ज़्यादा भयानक स्थिति उत्पन्न हो जाएगी, जो कि दोनों ही देशों के लिए बहुत ही ज़्यादा खराब चीज़ थी। दोनों पक्षों के इस फैसले से समस्त विश्व ने चैन की सांस ली। सोवियत संघ के जहाज़ों ने या तो अपनी गति धीमी कर ली अथवा वापसी का रुख मोड़ लिया। इस तरह क्यूबा मिसाइल संकट टल गया, लेकिन इससे दोनों महाशक्तियों के मध्य जो है शीत युद्ध प्रारंभ हो गया, जो सोवियत संघ के विघटन तक जारी रहा। तो क्या हुआ था, क्यूबा मिसाइल संकट के बाद ही आपने शीत युद्ध का नाम सुना होगा, ये चैप्टर ही है शीत युद्ध। तो जो है क्यूबा मिसाइल संकट के बाद ही जो है दोनों महाशक्तियाँ, जो कि सोवियत संघ भी महाशक्ति है, यूएसए भी महाशक्ति है, तो इन दोनों के बीच में शीत युद्ध जो है प्रारंभ हो गया था। अब हम लोग देखेंगे कि शीत युद्ध क्या था, शीत युद्ध से अभिप्राय अभिप्राय और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर शीत युद्ध के प्रभाव। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। शीत युद्ध से अभिप्राय उस अवस्था से है जब दो या दो से अधिक देशों के मध्य तनावपूर्ण वातावरण हो, लेकिन वास्तव में कोई युद्ध ना हो। तो मतलब कि शीत युद्ध से अभिप्राय क्या है, किसी कि दो देश या दो से अधिक देशों के मध्य जो है तनावपूर्ण वातावरण हो, मतलब कि एक दूसरे के प्रति अच्छे संबंध ना हो, उनके संबंध में थोड़ा सा कठोरता हो, इस टाइप से हो, लेकिन युद्ध ना हो रहा हो, वास्तव में कोई युद्ध नहीं हो रहा, बस वो लोग अगर ऐसा सोचते हैं कि हाँ अगर जो इसने युद्ध किया तो मैं भी हमला कर दूँगा, इस टाइप के जो सिचुएशन होती है तो वहाँ पर शीत युद्ध होता है। द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात संयुक्त राज्य अमेरिका तथा सोवियत संघ के मध्य युद्ध तो नहीं हुआ, लेकिन युद्ध जैसी स्थिति बनी रही। यह स्थिति शीत युद्ध के नाम से जानी जाती है। तो I hope आप लोगों को शीत युद्ध समझ में आ गया होगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका बहुत बार पूछा जा चुका है और ये चैप्टर ही शीत युद्ध पे है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। I hope आपको ये शीत युद्ध समझ में आ गया होगा। अब हम लोग देखेंगे जो शीत युद्ध के प्रभाव। तो जो शीत युद्ध हुआ था ना, तो इसके जो है सकारात्मक प्रभाव भी पड़े थे और नकारात्मक प्रभाव भी पड़े थे, मतलब कि अच्छे प्रभाव भी थे और बुरे प्रभाव भी थे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे शीत युद्ध के जो सकारात्मक प्रभाव थे वो क्या थे। तो शांति शांतिपूर्ण या अस्तित्व को प्रोत्साहन दोनों महाशक्तियों के मध्य शीत युद्ध की भयावहता के कारण संपूर्ण विश्व में विभिन्न देशों के मध्य शांतिपूर्ण सह अस्तित्व को भी प्रोत्साहन मिला। जैसे कि जब इन दोनों महाशक्तियों के मध्य में तनावपूर्ण वातावरण चल रहा था तो जो अन्य देश थे उन्होंने सोचा चलो हम लोग तब तक शांत रहते हैं, तो सारे विश्व में अन्य जो था वहाँ पे सब शांति स्थापित हो गई थी। सेकेंड पॉइंट था गुट निरपेक्ष आंदोलन की उत्पत्ति। तो क्या हुआ था, जो दोनों महाशक्तियाँ थी संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ, इन्होंने क्या किया था, इनका पूरा विश्व में दो गुटों में विभाजित कर लिया था। जो पहला गुट था वो एक, एक जो गुट था वो किसकी तरफ था, संयुक्त राज्य अमेरिका का गुट था। जो दूसरा था वो सोवियत संघ का गुट था। तो फिर क्या हुआ था, जो देश इसमें शामिल नहीं होना चाहते थे, जो नहीं चाहते थे कि हम किसी गुटों में विभाजित हों, तो उन्होंने क्या किया, एक गुट निरपेक्ष आंदोलन का जो है उससे जन्म हुआ था, जिसके तहत तीसरी दुनिया के देश अपनी स्वतंत्र विदेशी नीति का पालन कर सके। तो मतलब गुटनिरपेक्ष आंदोलन का प्रारंभ हुआ, जिससे कि जो देश जो थे उन दो गुटों में नहीं शामिल होना चाहते थे, वो अलग अपनी विदेशी नीति का पालन करते हुए अपने राज्य का पालन पोषण कर रहे थे, मतलब अपने देश का। फिर क्या है, नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की धारणा का जन्म। तो इसमें क्या हुआ था, जो गुटनिरपेक्ष आंदोलनों में सम्मिलित अधिकांश देशों को अल्प विकसित देश का दर्जा था। मतलब जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन में सम्मिलित थे जो भी देश, तो वो ज़्यादा विकसित नहीं थे, ना ही विकासशील थे, वो अल्प विकसित देश के दर्जे में आ रहे थे। इन देशों के समक्ष मुख्य चुनौती अपने देश का आर्थिक विकास करना था। बिना टिकाऊ विकास के कोई देश सही अर्थों में स्वतंत्र नहीं रह सकता, उसे धनी देशों पर निर्भर रहना पड़ता था। तो क्या था उस समय जो उनके आगे सबसे मेन, सबसे बड़ी प्रॉब्लम और सबसे बड़ी चुनौती थी वो ये थी कि उन्हें अपने देश का विकास पर जोर देना था, उन्हें अपने देश का विकास करना था। और अगर जो उनके पास धन ही नहीं होगा तो वो किसी और देश पर धन के लिए आश्रित होंगे या किसी भी चीज़ के लिए आश्रित होंगे। इसमें वह उपनिवेश, उपनिवेशक देश भी हो सकता था जिसके राजनीतिक आज़ादी हासिल की हो। इसी सोच के कारण नौ अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की धारणा का भी जन्म हुआ था। तो ये थे हमारे कुछ सकारात्मक प्रभाव। एक और है, शीत युद्ध के कारण समस्त विश्व में परमाणु शक्ति के क्षेत्र में प्रौद्योगिकी का विकास होने लगा। मतलब कि जब शीत युद्ध के दौर चला था तो सब लोग सोच रहे थे कि अगर जो युद्ध हो गया, तृतीय विश्व युद्ध हो गया, इस टाइप से कुछ हो गया तो फिर क्या करेंगे। इसीलिए सब लोग अपने अपने तरीके से अपने अपने बचाव के लिए नए नए हथियारों का निर्माण कर रहे थे, तो परमाणु शक्ति का भी विकास हो रहा था।
तो ये था हमारा सकारात्मक प्रभाव। अब हम लोग देखेंगे इसके द्वारा जो हमारे नकारात्मक प्रभाव पड़े थे वो क्या थे, तो चलिए देख लेते हैं। तो जो पहला प्रभाव था वो था विश्व का दो गुटों में विभाजन। अभी हम लोगों ने देखा कि शीत युद्ध के कारण क्या हुआ था, विश्व जो था वो दो गुटों में विभाजित हो गया था। जो पहला गुट था वो संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ था और जो दूसरा गुट था वो सोवियत संघ के साथ था। और जो इन गुटों के निर्माण से दोनों गुटों में सम्मिलित देशों ने अपनी स्वतंत्रता विदेशी नीति के साथ समझौता करना पड़ा, जो कि किसी गुट में सम्मिलित नहीं हुए उन्हें जो है अपने गुट से सम्मिलित होने हेतु दोनों महाशक्तियों द्वारा दबाव डाला गया। मतलब क्या बताया जा रहा है कि जैसे कि एक गुट संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ था, एक सोवियत संघ के साथ था, और जो देश उसमें सम्मिलित नहीं हुए थे उन पर दबाव डाला जा रहा था कि आप इन गुटों में सम्मिलित होइए। उसके बाद क्या था, सैन्य गठबंधनों का उद्भव। तो क्या हुआ था, शीत युद्ध के कारण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अनेक सैन्य गठबंधनों का उद्भव हो गया था, उद्भव, ठीक है। उसके बाद है सशस्त्रीकरण को बढ़ावा। तो शीत युद्ध ने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर यह नकारात्मक प्रभाव डाला कि इसके कारण जो है सशस्त्रीकरण को भी बढ़ावा मिला था। उसके बाद है निशस्त्रीकरण की असफलता। तो शीत युद्ध में निरंतर तनाव भरे वातावरण से मुक्ति प्राप्त करने के लिए विभिन्न देशों द्वारा निशस्त्रीकरण के प्रयास किए गए, लेकिन असफलता ही हाथ लगी। अस्त्र शस्त्रों की होड़ में इसे अप्रभावी बना दिया। उसके बाद है भय या संदेश के वातावरण का जन्म। तो शीत युद्ध के कारण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भय और संदेश का वातावरण भी जन्म हुआ, जो शीत युद्ध की समाप्ति तक निरंतर चलता रहा था। उसके बाद जो लास्ट पॉइंट है वो है हमारा परमाणु युद्ध का भय। तो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका ने जापान पर परमाणु बमों का प्रयोग किया था। आपको पता है जो है द्वितीय विश्व युद्ध में जो यूएसए है उसने जापान पे जो है जापान के नागासाकी और हिरोशिमा में दो बम फेंके थे, लिटिल बॉय और कुछ और एक नाम था वैसे करके। तो इसी होड़ के कारण सोवियत संघ ने भी परमाणु शस्त्रों का विकास किया था। उसे लग रहा था कि अगर जो मेरे पे भी फेंक दिया, इसलिए उसने भी जो है परमाणु अस्त्रों का जो है विकास करा था। इससे यद्यपि दोनों महाशक्तियों के मध्य शांति संतुलन स्थापित हुआ, लेकिन उसके बीच सैन्य स्पर्धा भी अत्यधिक बढ़ने लगी। क्यूबा मिसाइल संकट के समय समस्त विश्व को यह लगने लगा था कि दोनों महाशक्तियों के मध्य परमाणु संभव है, लेकिन यह संकट जो है ठल टल गया था। तो आई होप आप लोगों को शीत युद्ध समझ में आया होगा। शीत युद्ध के अच्छे प्रभाव क्या थे, मतलब कि सकारात्मक प्रभाव क्या थे वो, और जो है उनके नकारात्मक प्रभाव क्या थे वो भी। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो आप कमेंट में बता सकते हैं आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है कहाँ पे। बाकी आपको इन सभी क्वेश्चन आंसर का पीडीएफ telegram group पे मिल जाएगा। आप telegram group join कर सकते हैं, वहाँ आपके हर सब्जेक्ट के सारे क्वेश्चन आंसर के पीडीएफ मिल जाते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि शीत युद्ध के उदय होने के कारण क्या थे, मतलब कि जो शीत युद्ध हो रहा था वो क्यों हो रहा था, ये भी हम लोग के लिए जाना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए देख लेते हैं। जो पहला कारण था वो था परस्पर संदेह एवं भय। दोनों गुटों के देशों के मध्य शीत युद्ध का कारण जो था परस्पर संदेह और अविश्वास का डर व्याप्त होना था। तो शीत युद्ध क्यों हुआ था, क्योंकि सोवियत संघ में को भी यह भय था कि अगर यूएसए ने हमला कर दिया या फिर कोई आक्रमण कर दिया तो हमारा क्या होगा, और दोनों में ही यही जो कंडीशन बनी हुई थी, क्योंकि पाश्चात्य देश बोल्शेविक क्रांति से काफ़ी प्रभावित भयभीत हुए थे, जिसके आपस में अविश्वास तथा भय की खाई को और अधिक चौड़ा कर दिया था।
उसके बाद नेक्स्ट क्या है, विरोधी विचारधारा। तो इसमें क्या हुआ था, दोनों महाशक्तियों के अनुयायी देश परस्पर विरोधी विचारधारा वाले थे। जहाँ एक पूंजीवादी लोकतांत्रिक व्यवस्था वाला देश था, वहीं दूसरी ओर साम्यवादी, मतलब कि जो यूएसए था हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका था, उसमें कौन सी व्यवस्था चलती थी, पूंजीवादी लोकतंत्र चलता था, और जो हमारा सोवियत संघ था वहाँ पे साम्यवादी चलती थी। तो इससे भी ये बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ था। विश्व में दोनों ही अपना अपना प्रभुत्व आधिकारिक क्षेत्र स्थापित करना चाहते थे, तो ये भी एक कारण था शीत युद्ध होने का। नेक्स्ट है हमारा जर्मनी का घटनाक्रम। तो इसमें क्या हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जर्मनी दो भागों में बट गया था। पूर्व जर्मनी पर साम्यवादी शक्तियों ने सत्ता संभाली, जबकि पश्चिमी हिस्से में अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन तथा फ्रांस की साम्यवादी विरोधी शक्तियों ने सत्ता की भागदौड़ अपने हाथों में ले ली। इस कारण से स्थितियाँ निरंतर तनावपूर्ण होती चली गई। तो जब जर्मनी था, जब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जर्मनी दो गुटों में विभाजित हो गया था, तो जो पश्चिम जर्मनी था, मतलब कि जो पश्चिम था उसमें किसने, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, इन सब मतलब कि पूंजीवादी देशों ने जो है सत्ता उसकी ले ली, और जो पूर्वी जर्मन था वहाँ पे साम्यवादी आ गई। तो इससे भी दोनों जो है देशों के बीच बहुत ही ज़्यादा तनाव उत्पन्न हो गया था। उसके बाद था माल्टा समझौता की अवहेलना। तो इसमें क्या हुआ था, शीत युद्ध के उदय का एक अन्य कारण यह भी था कि सोवियत संघ माल्टा समझौते की अवहेलना कर रहा था तथा वह पोलैंड में साम्यवादी सरकार स्थापित करने में मददगार साबित हो रहा था। उसके बाद है पाश्चात्य देशों द्वारा सोवियत संघ विरोधी प्रचार। तो जो पाश्चात्य देश थे उन्होंने सोवियत संघ के विरोधी प्रचार अभियान जोर शोर से चल चला रखा था। इसके पीछे इनका यह उद्देश्य था कि पश्चिम में अधिक से अधिक राज्य सोवियत संघ के विरुद्ध इकट्ठे हो जाएं और सोवियत संघ अलग थलग बढ़कर अकेला हो जाए। ठीक है, उसके बाद जो है हमारे बहुत सारे पॉइंट है, आपको पीडीएफ मिलेगा वहाँ पे देख के आराम से पढ़ सकते हैं। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि हमारा गुटनिरपेक्ष आंदोलन में भारत की भूमिका को समझाते हुए आलोचना कीजिए। मतलब जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन चल रहा था, हम लोगों ने देखा था कि मतलब कि जो देश दो, जो विश्व था वो दो गुटों में विभाजित हो गया था, और जो उन दो गुटों में नहीं जाना चाहते थे उन्होंने क्या किया था, गुटनिरपेक्ष आंदोलन को प्रारंभ किया था। तो इसमें भारत की क्या भूमिका थी वो हमें बताना है। तो गुटनिरपेक्ष का अर्थ, गुटनिरपेक्षता का अर्थ क्या होता है, दो महाशक्तियों के गुटों से अलग रहना। मतलब कि जो दोनों महाशक्तियों ने यूएसए और यूएसएसआर ने जो गुट बनाए थे उनसे अलग रहना ही गुटनिरपेक्षता, गुटनिरपेक्षता था। यह महाशक्तियों के गुटों में शामिल न होना तथा अपनी स्वतंत्र विदेशी नीति अपनाते हुए विश्व राजनीति में शांति और स्थिरता के लिए सक्रिय रहने का आंदोलन है। न यह तटस्थता है और न ही पृथकतावाद है। अतः गुटनिरपेक्षता का अर्थ किसी देश को प्रत्येक मुद्दे पर गुण दोष के आधार पर निर्णय लेने की स्वतंत्रता और राष्ट्रीय हित एवं विश्व शांति के आधार पर गुटों से अलग रहते हुए निर्णय लेने की स्वतंत्रता है। तो गुटनिरपेक्षता क्या है, यही है। अगर जो आप सीधे शब्दों में समझें तो जो है उन दोनों गुटों से, दोनों महाशक्तियों के गुटों से अलग रहना, अलग रहते हुए अपनी किसी भी विदेशी नीति का पालन करते हुए अपने देश का पालन पोषण करना और कोई भी सही मुद्दे लेना, स्वतंत्र रूप से अपने अच्छे भले का ज्ञान करना, यही सब जो था हमारा गुटनिरपेक्षता था।
आगे देखते हैं, गुटनिरपेक्षता आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन की जड़ थी वो युगोस्लाविया के जोसेफ ब्रोज़ टीटो, भारत के जवाहरलाल नेहरू और मिस्र से के जमाल अब्दुल नासिर प्रमुख थे। इंडोनेशिया के सुकर्णो और घाना के क्वामे नक्रूमा ने इनका जोरदार समर्थन किया था। ये पाँच नेता गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक कहलाए थे। उसके बाद है हमारा गुटनिरपेक्ष आंदोलन में भारत की भूमिका। तो इसमें भारत की भूमिका क्या थी, तो चलिए देख लेते हैं। जो पहले थी वो थी गुटनिरपेक्ष का संस्थापक। तो भारत गुटनिरपेक्ष आंदोलन का संस्थापक सदस्य रहा है। भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने गुटनिरपेक्षता की नीति का प्रतिपादन किया था, ठीक है। उसके बाद है हमारा, यहाँ से शायद थोड़ा सा क्वेश्चन कट गया है, तो चलिए इसको हम लोग बाद में देखेंगे, थोड़ा सा गलत हो गया है। आगे देखते हैं हम लोग, नहीं यहाँ पे है, चलिए कोई ना, यहाँ पे देखते हैं। उसके बाद सेकंड है हमारा, स्वयं को महाशक्तियों की बेबंदी के से अलग रखा। मतलब कि क्या हुआ था, शीत युद्ध के दौरान भारत ने सजग और सचेत रूप से अपने दोनों महाशक्तियों को मेखे खेमेबंदी से जो है दूर रखा था। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा, नौ स्वतंत्र देशों का आंदोलन के आने के लिए प्रेरित किया। तो क्या हुआ था, भारत ने नौ स्वतंत्र देशों, नौ स्वतंत्र देश मतलब कि जो अभी अभी स्वतंत्र हुए थे, जो पहले गुलाम थे लेकिन अभी अभी स्वतंत्र हुए थे, उनको महाशक्तियों के खेमे में जाने का पुरजोर विरोध किया और उनके समक्ष तीसरा विकल्प प्रस्तुत करने उन्हें गुटनिरपेक्ष आंदोलन का सदस्य बनाने के लिए प्रेरित किया था। विश्व शांति तथा स्थिरता के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन का सक्रिय रखना। तो भारत ने गुटनिरपेक्ष आंदोलन के नेता के रूप में अंतर्राष्ट्रीय मामलों के सक्रिय हस्तक्षेप की नीति अपनाने का बल दिया। वैचारिक एवं संगठनात्मक ढांचे का निर्णय। तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन के वैचारिक एवं संगठनात्मक ढांचे के निर्धारण में भारत की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। इसी टाइप से बहुत सारे पॉइंट है। उसके बाद है हमारा भारत की गुटनिरपेक्षता नीति की आलोचना विवेचना। तो क्या हुआ था इसमें, जो भारत था, भारत की गुटनिरपेक्षता नीति के लाभ। तो भारत ने जो है गुटनिरपेक्षता नीति अपनाई थी तो इसके लाभ क्या हुए थे? तो जो पहला था वो था राष्ट्रीय हित के अनुरूप फैसले। तो गुटनिरपेक्षता की नीति के कारण भारत ऐसे अंतर्राष्ट्रीय फैसले और पक्ष ले सकता था जिसे उसका साधन था। तो जब गुटनिरपेक्षता नीति उसने अपनाई थी तो वह स्वतंत्र रूप से जो है अपने फैसले ले सकता था। अगर जो जो चीज़ उसके हित में हो रही थी वो उसके हित में फैसले ले रहा था। तो ये एक अच्छा वहाँ पे पॉइंट था। जो दूसरा था वो था अंतर्राष्ट्रीय जगत में अपने महत्व को बनाए रखने में सफल। तो गुटनिरपेक्ष नीति अपनाने के कारण भारत हमेशा इस स्थिति में रहा कि भारत को महसूस हो कि महाशक्तियों में से कोई उसकी अनदेखी कर रहा है या अनुचित दबाव डाल रहा है, तो वह दूसरी महाशक्तियों की तरफ अपना रुख कर सकता है। दोनों गुटों में से कोई भी भारत की सरकार को लेकर ना तो बेफिक्र हो सकता था और ना ही दबाव डाल सकता था। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा पॉइंट था गुटनिरपेक्ष आंदोलन में शामिल होने का। उसके बाद क्या था, भारत की गुटनिरपेक्षता नीति की आलोचना।
तो इसका जो फ़र्स्ट पॉइंट है वो है सिद्धांतहीन सिद्धांत विहीन नीति। तो जो भारत की गुटनिरपेक्षता नीति थी, वो नीति सिद्धांत विहीन थी। कहा जाता है कि भारत अपने हितों को साधने के नाम पर अक्सर महत्वपूर्ण मामलों पर कोई सुनिश्चित पक्ष लेने से बचता रहा है। और दूसरी थी अस्थिर नीति। तो भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति जो थी, वो अस्थिर नीति थी। आई होप आप लोगों को ये समझ में आएँगे। ये हाँ थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन हैं, लेकिन आपको लर्न करना पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पेपर में आ चुके हैं। और अगर जो आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो आप दो तीन बार वीडियो देखिए और फिर भी नहीं आ रहा है तो फिर आप इसका पीडीएफ आप ले सकते हैं, वहाँ से आप खुद से पढ़ के, जितना आप खुद से पढ़ के इसको लर्न कर सकते हैं, उतना कोई आपको अच्छे से नहीं कर सकता। तो आप वहाँ से पीडीएफ ले लीजिए, वहाँ से अच्छे से पढ़िए और अच्छे से लर्न करिए, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं और अगर जो आपको एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो अगर जो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ से लाइक करिएगा और चैनल को सपोर्ट करिए ताकि हम लोग और अच्छे अच्छे कंटेंट आपके सामने ला सकें। और कमेंट में भी ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.